इस लेक्चर के अंदर हम कुछ टर्मिनोलॉजीज देखेंगे जो Machine Learning के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं और लोगों को बहुत कंफ्यूज करती हैं। और इन टर्मिनोलॉजीज में सबसे पहली टर्मिनोलॉजी आती है कि algorithm क्या होता है। Let's dive into this part और algorithm को समझते हैं कि algorithm असल में होता क्या है और क्यों दुनिया इससे कंफ्यूज हो जाती है कि algorithm हमें बहुत तंग कर रहा है। यहाँ पे मैं आपके सामने स्क्रीनशॉट लेके आता हूँ और उसके ऊपर हम बात करते हैं। Algorithm कुछ नहीं है, सिंपली अगर आप algorithm को डिफाइन करें तो algorithm होती है ए सेट ऑफ रूल्स और इंस्ट्रक्शंस। सेट होता है रूल्स का और इंस्ट्रक्शंस का given to an AI system to help it learn from the data. ठीक है, एक ऐसा सेट ऑफ रूल्स है जो इंस्ट्रक्ट किया जाता है या दिया जाता है या इंस्ट्रक्शंस के रूल्स जो हैं AI सिस्टम को। AI सिस्टम का मतलब है कोई भी एक सिस्टम जिसके अंदर आप उस algorithm को लगाना चाह रहे हैं to help it learn from the data. For example decision tree is an algorithm, ये एक algorithm है used for classification and regression task. ठीक है, अब आपको मिसाल देता हूं। यहां पे algorithm को अगर मैं डिफाइन करूं, algorithm को मैं डिफाइन करता हूं, सबसे पहली चीज मेरे पास एक डेटा है दो चार छः आठ। ठीक है, अब इसको अगर मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूं तो इसका आंसर आता है चार। इसी को अगर मैं दो से फिर से मल्टीप्लाई करता हूं यानी कि अगले डिजिट को, इसका आंसर आता है आठ। छः को दो से मल्टीप्लाई करता हूं तो इसका आंसर आता है कितना, बारह। एग्जैक्टली। अगर मैं आठ को दो से मल्टीप्लाई करता हूं तो इसका आंसर आता है सोलह। अब अगर आप गौर करें, इसको अगर हम एक इक्वेशन में लिखना चाहें या सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन में लिखना चाहें तो ये हमारे पास वो वाली वैल्यू है जो चेंज हो रही है। ठीक है, इसको हम कह देते हैं एक्स। सही है, ये वैल्यू वो है जो चेंज हो रही है। इसको हमने सिंपली बोल दिया कि ये जी एक्स है, ये है एक्स। ठीक है, एक्स को मल्टीप्लाई जब करते हैं टू के साथ, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना कि ये है टू एक्स। ठीक है, तो ये क्या करता है, जो एक्स होता है ये उसको डबल कर देता है। ऑब्वियसली तो हमारे पास अगर हम यहाँ पे x की वैल्यू कोई भी लिखते हैं, मल्टीप्लाइड बाय टू हो रहा है, तो ये x को डबल कर देगा, यानी कि x प्लस x कर देगा। ऐसा ही है अगर आप गौर करें तो। तो मल्टीप्लीकेशन का जो रूल हमारे पास है ये इसी वजह से हमारे पास इतना इंपॉर्टेंट है कि ये हमें एक ही चीज़ को अगर दो से मल्टीप्लाई करें तो वो डबल हो जाएगी। अगर हमारे पास एक और रूल हो थ्री एक्स, तो इसका मतलब है कि ये तीन दफ़ा जमा हो जाएगा। ऐसा ही है। अगर मैं इसको करूं चार एक्स, तो ये हमारे पास एक्स चार दफ़ा जमा हो जाएगा।
ठीक है। सो आप खुद देखें कि जब हम इस एक फंक्शन को या algorithm को देखें गौर से, तो है तो ये सिंपली एक छोटा सा, अ, लफ्ज़ ही जो ख़ास तौर पे मैथमेटिक्स के अंदर एक आप कह सकते हैं कि हमारे पास वेरिएबल है और साथ में उसके एक कांस्टेंट है जिसको कोएफिशिएंट भी बोलते हैं, तो ये दो चीज़ें हैं। लेकिन अक्सर औकात होता यह है कि ये algorithm और भी मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के अंदर जाना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि two x plus three minus four y is equal to z, इस तरीके से हमारे पास algorithm आना स्टार्ट हो जाते हैं कि आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू की बेस पे z आ जाता है। यानी कि यहाँ पे अगर मैं x हमारे पास ये वाला कॉलम है, y हमारे पास ये वाला कॉलम है और मैंने z को प्रिडिक्ट करना है, तो मेरे पास ये इक्वेशन मौजूद है, ये वाली इक्वेशन, ये वाली, ठीक है, ये वाली इक्वेशन मौजूद है। यानी कि x को करूंगा मैं पहले दो से मल्टीप्लाई तो ये दो एक्स हो जाएगा, जमा तीन करूंगा, फिर माइनस फोर इंटू वाई करूंगा तो मेरे पास z आ जाएगा। यानी कि जो मैंने डेटा दिया ना पहले machine learning मॉडल को, उसने ये वाला मुझे पैटर्न उठा के दे दिया कि ये पैटर्न बनता है जी आपका इक्वेशन का, ठीक है। और ये पैटर्न कैसे आया है, इस डेटा के ऊपर जब आपने algorithm लगाया है उस बेस पे आपके पास ये पैटर्न आया। वो algorithm क्या है, मैं आपको सिंपल सी बात बता देता हूँ। से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक सिंपल बात लिखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे डेटा है तीन चीज़ों का, ठीक है, इज इक्वल टू जो हमारे पास y है वो ये है, यानी कि एक्स वन हमारे पास ये है, एक्स टू ये है, एक्स थ्री ये है, और हमने y को प्रेडिक्ट करना है, ठीक है। एक्स वन हमारे पास है जी, फॉर एग्जांपल मैं कह देता हूँ बाल, यानी कि हेयर्स, ठीक है। एक्स टू हमारे पास है हाइट, एक्स थ्री हमारे पास है से फॉर एग्जांपल स्किन कलर, या मैं इसको ये भी बोल देता हूँ नेल लेंथ, या इसको, अ, हम ऐसे बोल देते हैं हिजाब, एग्जैक्टली। और वाई है जी जेंडर, जेंडर हमने प्रिडिक्ट करना है। सो, हमारे पास हेयर लेंथ आ गई, कितने लंबे बाल हैं, से फॉर एग्जांपल अगर एक फीट लंबे हैं, दो फीट लंबे हैं, या वन पॉइंट फाइव फीट हैं, वन फीट हैं। फिर हाइट आ गई कि हाइट है फोर पॉइंट फाइव, यानी कि four feet five inches something like that. इसको मैं एक सौ साठ, एक सौ पचास सेंटीमीटर में लिख लेते हैं, एक सौ चालीस और एक सौ तीस।
हिजाब yes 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 yes, ठीक है। सो आप अंदाज़ा लगाएंगे इनका जेंडर क्या है। ऑब्वियसली हमारे पास यहाँ पे, मैं इसको नो कर देता हूँ, हमारे पास यहाँ पे हेयर है, हाइट है, हिजाब है, और मैं मॉडल ट्रेन करता हूँ कि पहली फीमेल है, फिर फीमेल है, फिर फीमेल है, और ये मेरे पास मेल है। सो ये चार चीज़ों का डेटा जब हम एक मॉडल को देते हैं और हमारे पास फाइनली जो चीज़ हमने प्रिडिक्ट करनी है दैट इज़ वाई, तो वाई का मतलब है हम जेंडर प्रिडिक्ट करने वाले हैं। तो ये जो जेंडर प्रिडिक्ट हो रहा है ये बेसिकली हमारे पास एक कैटेगोरिकल वेरिएबल है, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन algorithm हुआ, क्लासिफिकेशन का। अब हम एक algorithm होता है जिसका नाम है डिसीजन ट्री, डिसीजन ट्री, ठीक है। वो क्या करता है, वो बेसिकली कुछ इस तरीके से सीखता है डेटा को। मैं यहाँ पे साइड पे लिख देता हूँ कि अगर आपके पास स्टार्ट आपने लिया डेटा से यस और नो, अगर बाल लंबे हैं यानी कि लॉन्ग हेयर्स तो इस साइड पे आ जाओ, लॉन्ग हेयर्स नहीं है तो इस साइड पे आ जाओ। फिर लॉन्ग हेयर्स के बाद आप अगर आपकी हाइट लंबी है तो इस साइड पे आ जाओ, हाइट लंबी नहीं है यानी कि एक थ्रेशोल्ड रखते हैं लंबे छोटे का और वो है फाइव फीट से अबव या कम, नहीं है तो इस साइड पे आ जाओ। फिर यहाँ पे डिसीजन से आगे आप आगे चलते रहते हैं, ठीक है। ये डिसीजन ट्री क्या करता है, इफ एल्स की कंडीशन लगा के अगर बाल लंबे हैं तो यस इस साइड पे आ जाओ, हाइट भी तकरीबन नॉर्मल है तो आप इस साइड पे आ जाओ, देन हिजाब किया हुआ है यस तो आप इस साइड पे आ जाओ, और एट द एंड आप यहाँ पे लिख देते हैं कि ये फीमेल है, यानी कि फीमेल की प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो यहाँ पे डेटा की बेस पे ये algorithm सेपरेट कर देता है। और algorithm सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं जो बेसिकली डेटा के अंदर से पैटर्न्स को फाइंड आउट करके आपको डिसीजन बना के देता है। इस वजह से algorithm को समझना बहुत ज़रूरी है। तो algorithm क्या हुआ, अगर हम algorithm को डिफाइन करें तो this is actually a set of rules और instructions given to an AI system to help it learn from the data, ठीक है। जैसे डिसीजन ट्री एक algorithm है, इसी तरीके से के नियरेस्ट नेबर है, और इसी तरीके से और भी डिफरेंट किस्म के हमारे पास एल्गोरिथम्स जो हैं वो मौजूद हैं। यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि algorithm क्या होता है और आपको किस तरीके से algorithm को समझना है, ठीक है जी।